प्यारे विद्यार्थियों, हम आपको कक्षा छठी विशेविज्ञान अध्याय साथ पोधों को जानिये के अंत्रगत उपविशेफ पुष्प के विबिन भागों के बारे में आवगत कराएंगे पुष्प के मुख्यते चार भाग होते हैं इस उपविशे को जानने का हमारा मुख्य उद्देश निमन है पुष्पों के बारे में जानकारी प्राप्त करना पुष्पों से पोधे की पहचान करना पुष्पों अत्वाप फूलों के विबिन भागों की पहचान करना पुष्पों के विबिन भागों के कारियों को जानना पोधों के लिए फूलों का महत्व और उपयोगता को जानना इस उपविशे के आधार पर हमें निम्न दक्षताएं सीखने को मिलेंगी पहचान करना, जानना, समझना, एवं अवलोकन करना इस उपविशे में फूलों के मुक्यते चार भागों के बारे में बताया गया है फूल का सबसे नीचे का भाग बहाई दलपुंज कहलाता है ये अधिकांश हरे रंग का होता है बहाई दलपुंज के उपर रंगीन भाग जिने पंखुडियां कहते हैं उसे दलपुंज भी कहते हैं अंदर पुंकेशर होता है जो फूल का नर भाग होता है जिसे पंख भी कहते हैं दूसरा आंत्रिक भाग इस्त्रिकेशर या जायांग कहलाता है जो फूल का मादा जनन अंग होता है इस प्रकार से फूल के मुक्यते चार भाग होते हैं फूल का नर्भाग पुनकेशर कहलाता है यह फूल का नर्जनन अंग होता है इसके मुख्यते दो भाग होते हैं उपरी भाग पराग कोश कहलाता है जिसमें पराग कर्ण जिने नर्युगमक या नर्जनन कोशी का भी कहते हैं तथा पराग कोश के नीचे का भाग पूतन्तु कहलाता है यह पराग कोश के नीचे वाले भाग को पूतन्तु कहते हैं इस प्रकार से पुनकेशर फूल का नर्जनन अंग होता है क्योंकि पुनकेशर के पराग कोश में नर्जनन कोशी का अर्थात पराग कर्ण पाए जाते हैं पुतन्तु पराग कोश वाले भाग से नीचे पाया जाता है फूल का दूसरा जनन अंग इस्त्रीकेशर होता है जिसे मादा जनन अंग कहते हैं यह फूल का मादा जनन अंग इस्त्रीकेशर अत्वा जायांग कहलाता है इस्त्रीकेशर का सबसे उपरी भाग विर्तिकाग्र कहलाता है विर्तिकाग्र से नीचे का भाग विर्तिका कहलाता है तथा सबसे नीचे का भाग अंडाश्य कहलाता है इस अंडाश्य में बीजांड होता है इस प्रकार से ये इस्त्रीकेशर के विविन भाग होते हैं सबसे उपरी भाग विर्तिकाग्र उससे नीचे का भाग विर्तिका सबसे नीचे का भाग अंडाश्य और अंडाश्य के अंदर बीजांड प्रीव ध्यारतियों आज हम गुड़ल के पुष्प के विविन भागों के बारे में जानेंगे तथा उनके क्या क्या कारियों होते हैं उनके बारे में जानेंगे पुश्प का ये वाला भाग बाही दल्पुंज कहलाता है जब पुश्प कली का वस्ता में होता है तो ये भाग पुश्प की रक्षा करते हैं अधिकान्स हरे होने के कार्ट प्रकार संसुलेशन क्रिया दुवरा ये पोधे के लिए भूजन बनाते हैं इससे उपर का जो भाग है वो पुष्प का भाग दलपुंज कहलाता है ये अलग-अलग फूलों में अलग-अलग होने के काण्ड अलग-अलग रंगे होने के कांड्स कीटों को अपनी और अक्रिशित करते हैं जिसके कांड परागन क्रिया में सहायता मिलती है ये पीले के संष्ट च्ना दिखायी दे रही है कि पुष्प के अंब भाग जिन को पुनकेसर की कहते हैं लिटा गाकर का कुंस पुदंत। कागर कहलाता है उससे नीचे का भाग विर्ति का कहलाता है और फूल के अंदर का जो भाग है उसे अंदाश्य कहते हैं इस प्रकार से इस्त्री के शर्फ तीन भागों में जो कशा चठी विशविज्ञान अध्याय साथ पोधों को जानिये के अंदर गत्त हम फूल के विभिन भागों के बारे में जानेंगे पुष्प के मुक्ते चार भाग होते हैं सबसे बाहिये भाग बाहिये दल्पुझ कहलाता है बाहिये दल्पुझ जब पुष्प इस कली का अवस्ता में होता है उस समय ये पुष्प की रक्षा करता है अधिकांस फूलों में बाहिये दल्पुझ हरा होने के करण प्रकास अंसलेशन किरिया दोरा पुधे के लिए भोजन भी बनाता है इसके बाद का जो भाग है उपरी भाग जो रगीन भाग होता है जिसे पंगुडियां भी कहते हैं तथा गल्पुझ भी कहते हैं ये अलग-अलग प्रकार के पादत में अलग-अलग रंके होते हैं और रंगीन होने के कारण ये केटों को अपनी और आक्रिशित करते हैं जिसके कारण परागन क्रिया में सहायता मिलती है पुष्प का आंत्रिक भाग पुष्प का आंत्रिक भाग ये है और इस आंत्रिक भाग में पुष्प के नर्थ तथम मादा भाग पाई जाते हैं जब हम इस दलपुंज को हटाते हैं पंखुडियों को हटाते हैं तो हमें पुष्प के नर तथा मादा भाग दिखाई देते हैं यह कुष्प के नर भाग हैं जिनको पुनकेशर कहते हैं या पुमंग कहते हैं कुनकेशर पुष्प का नर भाग कहलाता है नर जनन अंग कहलाता है और बीच के अंदर यह सरचना ये पुष्प का मादा भाग अर्थात इस्त्रीकेशर कहलाता है इसे जायांग भी कहते हैं पुष्प के नर भाग को पुनकेशर या पुमंग तथा मादा भाग को इस्त्रीकेशर या जायांग कहते हैं ये दोनों पुष्प के जनन हंग होते हैं पुनकेशर का उपरी भाग पुनकेशर का उपरी भाग पराग कोश कहलाता है पुष्प का उपरी भाग पुनकेशर का उपरी भाग पुतनतु कहलाता है ये पुष्प का नर जनन अंग है जिसे पुनकेशर या पमुन कहते हैं इसका उपरी भाग पराग कोश सथा नीचे वाला भाग पूतन तो कहलाता है पराग कोश में पराग कन जिसे नर जनन कोशी का या नर जनन यूगमक कहते हैं ये बहुत सारी संख्या के अंदर इन में पाई जाते हैं, ये उश्व का मारा भाग है, जिसे इस्त्री केसर या जायांग कहते हैं, इस्त्री केसर का सबसे उपर वाला भाग विर्ति कागर कहलाता है, इसके नीचे वाला भाग विर्ति का कहलाता है, और सबसे नीचे वाला जो भाग है, वो अंडाश्य कहलाता है, विर्थी कागर इसे नीचे का विर्थी का और ये भाग अंडाश्य के लाता है अंडाश्य के अंदर बीजांड होते हैं और बीजांड परिबत्व होकर के फल बनता है और इस फल के अंदर बीज बनते हैं इस प्रकार से पुष्प के ये विविन भाग थे तथा उनके विविन काईए इस उपविशे के मद्यम से आप जान पाएंगे पुष्प पोदे के लिए क्यों आवशक है पुष्प के मुख्यते कितने भाग होते हैं पुष्प का चित्र बनाकर उनके विविन भागों के नाम लिखो पुष्प के सभी भागों के नाम लिखकर उनके कारिये लिखें अध्यापक से चर्चा करें पादप पर पुष्प कब लगते हैं तथा क्या सभी पुष्प के कारिये एक समान होते हैं इस प्रकार से पुष्प के बारे में हमें विश्ट्रित रूप से इस उपविशे के माद्यम से जानकारी प्राप्त होगी नहीं प्राप्त है? प्राप्त है आप्राप्त है प्राइब आप्राइब कि अधिन बंद करां ना देखान वह देर होगी में जोड़ा मिनिट के आगी जो चल तो ही जारो से तो में रिकोर्डिंग हो भी लिए तो जब चल तो ही जारो